अब देखें, ये जो पार्ट था अलहदा बचा हमारा ट्रोज़र में से, ठीक है? ये, अब ये हम अपने sleeves के ऊपर लगाएँगे और अपने नीचे वाले जो प्रिंटेड कपड़ा है इसको हम अम्ब्रेला शेप दे लेंगे। अम्ब्रेला शेप के ब्यूटीफुल से sleeves पता भी नहीं चलेगा कि इसमें जोड़ है। हम किस तरह से अब ये देखें, यहाँ से आपके बाजू अगर मोटा है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, अगर नॉर्मल साइज़ का है तो मैंने आठ इंच जो है ऊपर से लिया है और यूँ मैंने तिरछा रख कर ये देखें इस तरह से मैंने कट कर लिया है। अब ये जो हमने ये जो कट किया है तिरछा कपड़ा, ये मैं इस तरह से डालूंगी तो हमारे नीचे से sleeves जो हैं वो अम्ब्रेला बन जाएंगे, खुले हो जाएंगे, ठीक है। ये हो गई नीचे से कटिंग। अब हमें ऊपर से कंधे की कटिंग करनी है। ये देखें, हमने कंधा लिया था सात या आठ इंच, ठीक है। मैंने बोला था आप सात इंच भी ले सकते हैं अगर आप ज़्यादा स्मार्ट हैं, और आठ इंच भी, मैंने आठ इंच ही लिया था। आठ इंच कंधा लेकर हमने यूं तिरछा जो है वो निशान लगाया और कट कर लिया, ठीक है। ये हमारा कंधा जो है कट। अब फ्रंट कंधे की कटिंग के लिए ये देखें, इस तरह से आपने फ्रंट की कटिंग थोड़ी सी डीप करनी है। दो बाजू मैंने लिए, दो पीसेस नीचे छोड़े और आगे से फ्रंट की कटिंग हो गई। ये कभी भी आप, अगर आप इस तरह से कटिंग करेंगे तो कभी भी आपके कंधे पर सिलवटें नहीं पड़ेंगी या फिर खींच तनाव नहीं होगा। अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ये मैं निकाल दूंगी और नीचे से हमने जो प्रिंटेड लॉन का कपड़ा है मैंने उसको थोड़ी सी अम्ब्रेला शेप देकर गुलाई से कट करना है, ठीक है। ये अब ऊपर से जो कटिंग है वो मैंने साथ ही रख दी, आपको अच्छे से पता चल जाए, मैनेज हो जाए। ये देखिए, अब जो मैं अम्ब्रेला शेप दूंगी और ये जो हमारा तिरछे कपड़े हैं, हमने जो पीसेस जो हैं वो आपको रेडी करना सिखा रही हूँ। ये देखिए, हमने एक एक इंच के फासले पर इस तरह से प्लेट जो है वो डाल लेना है, येलो जो हमारा सिंपल कपड़ा था उस पर, ठीक है। इस तरह से आपने तीन प्लेट डालने हैं, उनके दरमियान आपने उतना ही वक्फा रखना है, उतना ही फासला जितना हमारा प्लेट होगा, ठीक है। प्लेट हम डालेंगे पैर पैर के फासले पर, ठीक है। इस तरह से आप देख भी सकते हैं इस वीडियो में। और आपने जो दरमियान में कपड़ा रखना है वो भी पैर पैर के फासले पर ही आपने सिलाइयाँ जो हैं वो लगानी है इस तरह से, ठीक है। ये हमने तीन प्लेट डाले और अब हमने यहाँ पर वाइट कलर के मोटिव्स ऐड करने हैं, ठीक है। ये देखिए, ये प्लेट डल चुके और अब हमें डिज़ाइनिंग करनी है कुछ इस तरह से कि मैं ऊपर वाइट जो है शटल की लेस लगा लूँगी, ठीक है। अब मैंने जो ये प्लेट डाले हैं उस पर मैं तीन तीन इस तरह से मोती लगाऊंगी कि हमारा ये भी डिज़ाइन अच्छे से तैयार हो जाए। ये देखिए, पहले हमारे जो चूनट है उनकी साइड मैंने नीचे की तरफ रखी, फिर सेकंड प्लेट की तरफ मैंने ऊपर की जानिब इनके रुख जो है वो कर दिया, फिर थर्ड प्लेट जो है तीसरी हमने लेयर मोटिव की ऐड की तो हमने उसकी नीचे की तरफ उसका रुख कर दिया। ये देखें, ये भी डिज़ाइन रेडी हो चुका। अब दूसरी तरफ भी हमें सेम इसी तरह से डिज़ाइन करना है। तीन तीन मोती ऐड करने हैं, एक तरफ प्लेट का रुख नीचे, फिर दूसरी तरफ ऊपर और फिर नीचे। तो ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन न्यू लेटेस्ट रेडी हो चुका। जी तो अब आप ये इसकी फाइनल लुक भी देख सकते हैं। अब सिर्फ थोड़ा सा काम बाकी है, हमने ऊपर जो है इस तरह से गोलाई की शेप देकर दो तरह की लेसेस जो हैं वो ऐड कर लेनी है। अगर तो आप बिगनर्स हैं तो आप पहले गुलाई की शेप में कोई ऊपर चीज़ रखकर या फिर आप गैस की मदद से इस तरह से अच्छे से निशान भी लगा सकते हैं, फिर आप लेस जो है वो ऐड कर सकते हैं। अगर आपको स्टिचिंग आती है तो फिर नथिंग मैटर का पहले थोड़ी थोड़ी चीज़ का निशान लगाएं, फिर आप उस पर स्टिचिंग करें, ठीक है। तो अगर तो आप बिगनर्स हैं तो फिर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप पहले निशान लगा लें, फिर एक सिलाई की मदद से आप उस पर रख कर लेस या फिर चूनट या प्लेट वगैरह डाल दें। जी तो नोट कीजिए, ये ब्यूटीफुल से स्लीव्स के डिज़ाइन रेडी हो चुके, ये देखिए, ठीक है। उम्मीद है आपको ये भी अच्छा लगा होगा। डिज़ाइन न्यू था, ट्रेंडी नहीं है, बल्कि आपने इसको ट्रेंडिंग में लेकर आना है। तो आप ये पहनेंगे तो हर कोई आपसे पूछेगा, वाओ कितना प्यारा आपने फ्रॉक पहना है। शॉर्ट फ्रॉक वैसे भी फैशन में है। अब ये देखिए, ये जो हमारे अम्ब्रेला स्लीव्स थे उसको मैंने डिज़ाइनर लुक देने के लिए इस तरह से पलटा जो है वो मैं लगा रही हूँ। इसको आप पाइपिंग भी बोल सकते हैं। ये देखें, इस तरह से मैंने फोल्ड किया, सिलाइयाँ लगाई और फिर मैंने उसको उल्टी जानिब मैंने इसको फोल्ड कर लिया। मैंने ये पाइपिंग जो है सीधी तरफ नहीं बल्कि उल्टी तरफ फोल्ड की है। ये फिर नीचे से हमारे स्लीव्स के इसके थोड़ी थोड़ी लुक बहुत ही अच्छी लगती है। अब सारी सिलाई लगा लें। ये मैं गुम बाजू लगाने के लिए सबसे पहले हमें बाजू को रेडी करना होता है, ठीक है। सारी सिलाई लगाकर ऊपर रख कर जितना आपका कंधा होगा उतनी आपने बाजू की जो सिलाई है वहीं पर रख लेनी है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने ये देखें, कमीज़ जो है वो उल्टी, बाजू जो है वो सीधा, और ये दोनों सिलाइयाँ जो हैं वो आपने इस तरह से अटैच करके, ये देखें, ये दोनों सिलाई को सिलाई के ऊपर रख कर आपने इस तरह से अंदर रख कर जो बाजू है वो लगा लेना है। ये बाजू आपको थोड़ी एहतियात के साथ लगाना पड़ता है ताकि किसी तरह भी बाजू के अंदर जो है वो बल ना पड़े, चूनट वगैरह ना आ जाए, ठीक है। ये देखें, आपने इस तरह से बाजू को अंदर रखा और सारी सिलाई की मदद से कवर कर लिया।
अगर तो आपको गुम बाजू नहीं लगाने आते तो आप मेरी दूसरी वीडियोस पर सर्च कर सकते हैं, आपको ओपन बाजू किस तरह से लगाते हैं वो थोड़े ज़्यादा इजी होते हैं। बिगनर्स हैं जिनको अभी स्टिचिंग अच्छे से नहीं आती, वो वाले बाजू यानी ओपन बाजू हम किस तरह से लगाते हैं आप वो अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए, ये गुम बाजू अब लग चुका हमारा, सिलाई हमारी लग चुकी है। आप नोट कर सकते हैं किसी तरह की कोई भी चूनट वगैरह या कोई भी प्लेट अंदर बाजू के नहीं आया। ये देखिए, ठीक है, ऊपर आप कंधे को देखें, ये हमारी फुल डिज़ाइनिंग है sleeves की और ये हमारी फुल लुक है फ्रॉक की। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो व्यूअर्स चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। लास्ट पर मैंने इसके साथ कौन सा ट्राउज़र कैपरी डिज़ाइन वो भी मैंने बहुत ही खूबसूरती से मेहनत के साथ रेडी किया है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वो डिज़ाइन ज़रूर सर्च कीजिए और अपने ट्राउज़र पर भी बनवाइए। बिल्कुल लेटेस्ट और न्यू डिज़ाइन है। उम्मीद है आपको ये वीडियो भी बहुत पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।